हेलो गाई कैसे आप लोग तो चलिए आज हम यू टापिक लेकर आए हैं जिसमें डिसकर्स करेंगे कि उन मैटल्स को कैसे एक्टिविटी सीरीज के टॉप में आते हैं अब तक हमने लो और मिडिल का पड़ा है लेक्चर मैंने इसका वीडियो अपलोड कर दिया है आप लोग सबिके कि सब्सक्राइब मैं सब्सक्राइब charlaseं जोकि-ulators में होते हैं मो Å justement करो और उनकोika क्या मिलजाता है लेकिन यहां ऑ monster है इनकी reactivity की वजह से ज्यादर होते हैं मोश रीक्टिफ वहते हैं इसकी वहसे क्या होता है कि oxides के साथ compound oxide का जो बंता है जब oxides के फ़र में होते है तो बहुत अच्छे से stable होते हैं तो इनको carbon reduced नहीं कर सकता carbon एक दिए AG थे खेंट थे ani affinity they are they are having good avenity towards oxygen क्योंकि जिए को कीARK बड़े stable होते हैं और reactive होते हैं इसलए कार्भै इसनिमTrack could look resistant to make them तो सबसे पहले क्या होता है कि जितने भी मेटल्स होते हैं यह एटमोस्फियर में नेचर में दो तरीके से मिलते हैं दो फॉर्म में मिलते हैं कौन-कौन सा फॉर्म होता है देखिए या तो यह मिलेंगे हमें क्लॉराइट के फॉर्म में या तो यह क्लॉराइट के फॉर्म में मिलते हैं तो इनमें से कौन-कौन सा मेटल मिलता है एक पोटेशियम है सोडियम है मेगनेशियम है और कैल्शियम है यह वह मेटल्स है जो क्लॉराइट के फॉर्म में मिलते हैं और ऑक्साइट के फॉर्म में जो मिलता है वह होता है हमारा अलॉमीनियम हमें ऑक्साइट के फॉर्म में मिलता है तो यह मेटल्स जब क्लॉराइट के फॉर्म में मिलते हाँ सब्सक्राइब करिए हमारे पास कि सोडियम है एक मेटल ले लेकिन उससे पहले समझे एलेक्ट्रोलाइटिक रिडेक्षन क्या होता है होटा है हम पड़ने जा रहे हैं Electrolysis ते का होता है कि सपोर्ज करी हमारे पास एक container है ठीक है container हlaw अच्छा से बनाते हैं ठीक है एक container है हमारे पास हमने इस container में क्या कर दिया कि दो electrode प्लेश करिए इलेक्टोर हमारे दो मेटलिक रोड्स होते हैं जिसमें से एक को हमने नाम दिया एनौड एक को हम नाम देते हैं कैथोड और एक को हमने नाम दिया एनौड और यह नेगटिव चार्ज होता है यह होता है हूमारा पॉजिटिव चार्ज का चार्ज होता है अब हमने क्या कर दिया इसके अंदर एक बैटरी कर दी और इसको अन कर दिया ठीक है चारे भी को थोतरे लीजह कर लेते हैं यह प्लाट का ओर माइनस अब हमने जिक यह भी कंटेनर है इसमें में कोई सब्सक्राइब इससे ही ऑस एक से ड़ेकर हो सकता है यह सकता है यह इफ्रेल याफ ले सकते हैं हमें कहा होता है ? कि पास करना यहां पे हमने इस बैट्री को आन किया हमने झैसे ही सबब्स करिए यहां पर हमने स्टीच लगा अदियां कि थी DECE करिए सव्फ आन कर दिया यहां से करेंट पास होगा और और यह जो सॉल्यूशन इसके अंदर होगा वह ब्रेक होना शूरू हो जाएगा और ब्रेक होने के बाद पॉजिटिव नेगेटिव फॉर्म में कनवाट होगा तो पॉजिटिव आला चला जाएगा तो इस तरीकी से इलेक्ट्रोलाइसी होता है तो अभी हम क्या करेंगे जो मेरे से आगे बढ़ते हैंいつ же अब देखिए तो समझ में आगे सबको अब यहाँ पे हम तो ही पढ़ने वाले है Recent 님 अफसी घारeling थी तो सोडियम क्लोडराइऄ इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्षन ठीक है और हम यहां पर इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्षन करेंगे सोडियम क्लॉराइड का तो किस तरीके से होता है और कैसे हमें सोडियमेटल मिलता है समझती है चीज़ को दीकिए हमने यहां पर एनसी लिया और एनसीज में जब हमने इलेक्ट्रोलाइटिक किया जब electrolysis किया जाता है NaCl का तो NaCl क्या होता है यह ब्रेक हो जाता है एने सियल ब्रेक होगा और यह फॉर्म करेगा क्या एने और प्लस में Cl chlorine gas A2 Na और यहां पर 2 हो जाएगा ठीक है नॉर्मली हमें sodium और chloride ऐसे मिलता है लेकिए इनका reaction जो होता है और cathode वह कैसे होता है उचीज को समझते हैं देखिए तो जब electrolysis होगा तो यहां पर हम पढ़ते हैं anode at anode ठीक है कि पहले cathode समझते देखिए ठीक है add cathode देखिए cathode पर जो reaction होती है हमारी वह किस तरीके से होती है ठीक है और क्या होता है इसके अंदर देखिए तो क्या हो जाएगा एने प्लस और सील माइनस फॉर्म होगा ठीक है एने प्लस और सील माइनस फॉर्म होगा ठीक है इसमें कोई डाउट नहीं है तो जो एने प्लस आयन के फॉर्म में आया है यह पॉस्टिव चार्ज है तो यह कहां जाएगा इस कंटेनर में यह जो एने पॉ क्या वे यहां पर समझते है कि एड़का थोड़ क्या हो जाएगा एन अप्लस बनेगा ठीक है और यहां पर स्थोड कुछ चीजी बारीकी से समझने वाली चीज थोड़ा ध्यान दीजिए कहाई को पता है कि एन्य एह पूस्तिव बना यह मतलब कि एन आइन के फर्म में मिला में भत बनते हैं यह रहे जब कोई भी मैटल को डॉनेट करता है हमने पहले डिसकाश किया चीज को जब कोई मैटलेक्टरोन को करूव जो बनाएगा और किसी और से लेगा तो नेगТीव आयन बनाएगा युक्राइन मिल जाएगा यहां पर मिल जाएगा हमें क्या सोडियम sodium atom मिलेगा ठीक है अगर हमें बैलेंस करना हो हुँ हमने धेखा सोडियम है तो 2 wei सोडियम है यहाँ पे compart organ हो जाएगा और यहाँ पे टो सोडियम or टेन हो जाएगा तो इस तरीके से अल्टैम मिलेश और जख़त कहां से आया यहाँ जो आया यहां पर यह maltion form में होता है तो यह कहां से मिला upfront मॉल्टेन को सोड्यon ग्लॉऱॉरॉड ठेक है depa Wed sodium chloride ये जो कहां से मिला यह हमें चैथार पर करने में करती है कहां से आएगा फ्रॉम कैथार परिके कैथार फ्रॉम कैथार तो इस तरीके से हमें fire आटम मिल जाएंगा Suri ocar मोशलम में से चाहिक Tut Hier to me नो ROB कि नोड इरुक्सक्तिक होती हमें पता है कि हमें से अ now है यहां पर से पारिक्शिद कर होगा हमारा आनोड के अपरrant protection इसा होगा हम आनोड पर मिलेगा itinerous up to track इस ओर समझने वाली चीज थोड़ी सीह बारिकी सब देखिएगा क्लोरीन हमें मिला है हुआ तो टो से लिया होगा तो यह सील- बन गई क्लोरीन माइनस की फॉर में है अगर हम इसमें से इलेक्ट्रों को निकाल देी सपोस्थ करिये हमने क्या करदें से यह हमने इसमें से यह सील- एंड वह हमा ब्ताइब OR तो यह बना हो गया होगा तो यह आइन के फॉर्म में गरमाट हो गया होगा नेगटिव इन पार निकाल दिया जब इलेक्ट्रोन बाहर आ गया तो क्या बन जाएगा यह सिंप्ली बन जाएगा हमारा क्लोरीन गया बैलेंस करने के लिए 2 है तो यहां पर भी 2 और यहां पर भी 2 एलेक्टोर हम क्या करेंगे यहां पर माइनस कर देंगे तो इस तरीके से अभी क्लोराइन कहां से यह फिर हमें वहीं से मिला कहां से क्लोराइड कि थे से क्लोर्ण क्लोर्ण भी 20 तैंस e 2 और जोसे को दिया अ यहां तो जो इसका रॉड होगा पॉस्टिवली चार्ज होगा उसको देखे और अपने आपको आयन के फॉर्म में करेंगा तो यह कहां देगा एटानॉड समझ जाएगा और यह हमारा किल जाएगा क्लोरीन तो यह क्लोरीन एटम हो जाएगा इस तरीके से electrolysis electrolytic reduction होता है और इस पूरे प्रोसेस को हम बोलते हैं electrolytic process electrolysis process कहते हैं इसको और इस तरह करेड़क्शन को कहते हैं electrolytic reduction और इस तरीके से हमें positive और negative मतलब कि हमें किया मिल जाता है सोडियम और हमें तो यह भी जाता है क्लोने टेके से हमें एलक्राइटिक रिडस्य उता है और हम्मेरे most reactive metals को हम obtain कर लेते हैं चलिए तो इसको इतना रखते हैं एक बार फिर से इसको डिसकास करते हैं कि हम most reactive metals जो हमारे होते हैं इनको हम electrolysis reduction के थुरू electrolytic reduction के थुरू obtain करते हैं और ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि यह जो metals होते हैं और oxygen के form में convert नहीं किया जा सकते क्योंकि इनकी affinity अच्छी होती है oxygen के साथ मतलब कि oxygen के साथ जब कॉंटेक्ट में आएंगे तो यह oxygen के कॉंटेक्ट में आते ही क्या करेंगे oxide बना लेंगे और वह stable oxide बन जाएगा जो कि carbon से और नहीं किया जा सकता यहां पर एक चीज़ समझने वाली है जो कि आप लोग नोट कर लीजेगा नोट में कि हमने जो container लिया उसमें हमने n a c l लिया था मतलब कि sodium chloride लिया था और sodium chloride हमारा किस फॉर्म में था यहां पर molten फॉर्म में था मॉल्टन स्टेट और जिससे की ए सोडियम और प्लस क्लोरीन गैस की ऑप्टेन हुई थी हमारी हमें मिला था क्लोरीन गैस ठीक है देखिए यहां पर समझने वाली चीज क्या है कि इसले लिया टा और हम इसकी एकवस इसको फॉर्म में भी तो लिए सकते थे यहां पर षॉब्रेंट कर दीं तो यहां पर दिखिए यहां पर अगर water लिया होता सम्झाजाते मीब को अगर आपने यहां पे water लिया होता तो यहां पे sodium आपको मिल तो जाता chlorine गैस मिल जाती प्लस water के साथ reaction करके दुबारा क्या बना लेता sodium hydroxide तो जब हम electrolytic reduction करते हैं तो उसमें हम molten state के form में उसको लेते हैं soym mountain form लेते हैं एकोस form में नहीं लेते हैं क्योंकि अगर मेटल करना हैम si ila pon GM offer solution is not applied there because you know due to the solution water hydroxide will form sodium hydroxide तो आप इस चीज का ध्यान रखिएगा यह बहुत इंपोर्टन चीज है जो कि कई पर एक्जाम में आ जाता है और बच्चे के निफ्यूज हो जाते हैं ठीक है तो चलिए के रिड़क्शन का टॉबिक हमने पढ़ लिया इतना ही था चीज को इतना रखते हैं अगर कुछ डा झाल